आज की ये प्रेस मेट बसवकल्यान मुसलिम वेलफर सूसेटी की जानिब से बुलाई गई है हमारे हाँ जितने भी सियासी पार्टिया हैं जो अपने क्यांडेट इस एलेक्शन में उतारनी जा रहे हैं उससे एक निवेदन करती हैं उनसे एक डिमेंड करती है कि वो मुसलिम क्यांडेट को उतारें हम कांग्रेस पार्टी से बीजेपी से इवन दो बीजेपी से भी हमारा ये मुतालबा है कि वो हमीं टिकट दें, फिर टिकट दे करके हमीं देखें, हमारे केंड़ेट को भी बसकलियान चेत्री से उतारें, जेडिये सेकुलर पार्टी होनी के नाते भी, आज तक किसी मुसलमान को जवा यहां से नहीं उतारा गया है, आई दिन हम देख रहे हैं, कि जेडिये सेकुल पार्टी बीजीपी से जैन हो रही है, बीजीपी से उसका आलाइंस होनी जा रहा है, यह आई दिन पेपरों में आ रहा है, सोशल मेडिया पर आ रहा है, पिरस्न मेट में आ रहा है, इसके बावजूद में अगर हम लोग हमारी पॉलिटिकल राइट्स के लिए नहीं उठते ह या दावा नहीं करते हैं, तो मैंने समझ था कि जो है, यहां मुसल्मान कम्यूनिटी कोई बड़ा काम करेगी, हम यह चाहिए कि हम पॉलिटिकली जिन्दा होनी चाहिए, छोटे पी से लेकर के बड़े पी तक, मैं इस बात का दावेदार हूँ, बीस साल से इस बात की कोश कर रहा हूँ मैं, कि मुसल्मान आगे बड़ें, मुसल्मान ये ना देखें कि मुझे ओट मिलता है या नहीं मिलता है, दूसरे जातें ओट देते ही या नहीं देते ही, मैं जीता हूँ या हारते हूँ या ये ना देखें, बलके इस बात का जो है, आप इरादा करकर उठें कि मुझे election contest करना है मुझे election contest करना है बहिसी है तो मुसलमान क्यों कि मेरी community हर एक को ओड देती है हर party को ओड देती है लिंगा एक को ओड देती है महराटे को ओड देती है कोली को ओड देती है धंगर को ओड देती है तो क्यों हम लोग ये दावा क्यों ना करें कि आप लोग हमी भी ओड़ दें हम भी इस देश के निवासी हैं इस छेतरी में रहने वाले हैं हमी भी अधिकार बनता है कि पॉलिटिकली हम भी स्ट्रॉंग हो जाएं लेहाजा आज की जो प्रेस मीट है उसका लबे लुबाब यही है कि आनी वाला ही होता है तो हमारे पास दीगर आप्शन भी मौजूद है हमारे पास जो है दो और दीगर पार्टियां भी हैं समझे जैसा कि M.I.M. है W.P.I. है इससे हम खिसमत आजमाई कर लेंगे